और बड़ी खबर आपको बतादे से के साथ अर्मनाचल प्रदेश में चीन सीमा के पास बड़ा हादसा हुआ है अर्मनाचल के कुरुंग से 18 मजदूर लापता बताये जा रहे हैं जबकि एक की मौत हालंकि लापता ज़्यादतर ये सभी मजदूर असम के रहने वाले हैं पांच जुलाई से सड़क पर योजना पर ये मजदूर काम कर रहे थे नमस्कार मैं मौमत फेसल और आप देख रहे हैं जन हितावाज मोदी जी का दुनिया वर में डंका बज रहा है पडोसी मुलक थर-थर काप रहे हैं पाकिस्तान, बांगलादेश, नेपाल, चाइना सब लोग थर-थर काप रहे हैं लेकिन आज जो मैं खबर आपके लिए लाया हूँ वो आपके रोंटे खड़े कर देगी जी हां किस तरीके से 56 इंच के ला लाग दिखाने वाले परदान मंतिरी जी के रहते हुए बोर्डर से 18 मजदूर ला पता है चाइना बोर्डर से जी हां आप अंदाजय लगाए कि जो लोग संसद में कहते थे कि ना हमारे बोर्डर पर हमारी सीमा पर ना कोई घुसा है ना घुसेगा और अगर कोई ऐसा करता है तो हम उसको लालाख दिखाने की इम्मत रखते हैं लेकिन ये खबर आपको चोका देगी और जो असलियत है बोर्डर पे चाए वो पैंगोंग जील हो या जिस मजदूर जो सड़क परियोजना पर काम कर रहे थे वो लापता है उनका कोई खबर नहीं है आप अंदाजा लगा सकते हैं और ये कोई पहला मामला नहीं है तमाम बड़े-बड़े मीडिया हाउस उस ने यहां तक कि अमेरिका ने भी कहा था कि जिस तरीके से लगदाव में अर्मनाचल परदेश में चाइना अपने गाउं बसा रहा है वो भारत की सीमाओं के लिए खत्रा है लेकिन हमारे देश के परदान मंतरी कहते हैं कि सब चंगा है हमारी सीमा में ना कोई घुसा है ना घुसेगा अगर एसी कोई हरकत करता है एसी कोई जुर्रत करता है तो हम उसे आख लालाग दिखा देंगे आप समझेए देखिए सबसे पहले ये वीडियो देखिए और बड़ी कमर आपको बता देशी के साथ अर्मनाचल परदेश में चीन सीमा के पास बड़ा हादसा हुआ है और नाचल के कुरूंग से 18 मजदूर लापता बताए जा रहे हैं जबकि एक की मौत हालांकि लापता ज्यादतर ये सभी मजदूर असम के रहने वाले हैं 5 जुलाई से सडक पर योजना पर ये मजदूर काम कर रहे थे ये वीडियो देखा आपने News 24 की खबर है आप देख सकते हैं कि 19 मजदूर जिसमें एक की मौत हो चुकी है अभी उसकी पुष्टी नहीं हुई है कि वो उनहीं मजदूरों में से था या कोई अलग है इसकी पुष्टी जा रही है लेकिन 18 मजदूर जो अभी भी लापता है 5 जुलाई को लापता हुए थे ये लोग अभी तक इसकी कोई खबर नहीं आई है और आज खबर बाहर निकल कर आ रही है कि किस तरीके से जो भारत के मजदूर थे वो जब BRO के प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे Border Road Organization के प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे तो वो अचानक लापता हो जाते है वो कहा गए किसने उनको किड्नेप किया ये किसने उनको मारा कुछ पता नहीं है उनके घरवालों का आरोप है कि वो अभी तक घर नहीं पहुचे है जबकि आज 15 दिन हो चुके है पूरे 5 जुलाई से लापता है लेकिन इसकी कोई ख़बर नहीं है तो परधान मंतरी मोदी जी क्या देश को बताएंगे कि आखिर अनुना चल परदेश के कुरून में चल क्या रहा है क्या इसपस्ट करेंगे कि हमारी सीमाय सुरक्चित है या नहीं है ये जवाब जरूरी है ये परधान मंतरी को बताना होगा देश को कि आखिर वो 19 मजदूर कहां लापता है जो सड़क परियोजना पर काम कर रहे थे उनकी अभी तक कोई ख़बर नहीं है तो ये सारी चीजे समझ नहीं होगी और अब दूसरी वीडियो जो आपको चोका देगी वीडियो नहीं दिखा सकते आप स्क्रिन शोर देखिए ये पैंगोंग धील है जहां पर चाइनीज मिलिटरी एक्सरसाइज कर रही है हमारे देश के परदान मंत्री कहते थे कि हमारी सीमा पे ना कोई घुसा है ना घुसेगा अगर करेगा तो हम ला लाग दिखा देगे तो आप मोदी जी जवाब दीजिए ग्रह मंत्री जी जवाब दीजिए कि आखिर ये चाइन जो एक्सरसाइज की वीडियो नेट पर साजा कर रहा है ये ये कहां की है आप बताइए और ये कोई मामला नहीं पहला मामला नहीं है 2020 में भारतिय सेनिकों और चाइनीज सेनिकों में जड़प हुई थी 20 जवान मारे गए थे उसमें चाइन के भी कुछ जवानों की मृति हुई थी तो आज समझ ये जब भी कहा गया था कि हमारे बोर्डर पर ना कोई घुसा है ना घुसेगा लेकिन 20 जवान जो है उनकी शहादत हो चुकी थी उस पर भी हमारे परदान मंतिरी ने संचत में देश के सामने जूट बोला था जबकि राजनाच जी ने कहा था कि हमारे बोर्डर सीमा पर कुछ हुआ है लेकिन हम उसका करारा जवाब देगे तो आप अंदाज अलगा सकते हैं हमारी दूसरी तरह परदान मंतिरी कहते हैं कि हमारी सीमा में कोई नहीं गुसा है लेकिन ये जो 18 मजदूर ला पता है इनका जवाब कोन देगा आखिर वो मजदूर कहा गए जो एक सरकारी सड़क पर योजना में काम कर रहे थे मजदूर ही कर रहे थे वो अचानक ला पता हो जाते हैं की खबर तक नहीं होती है ना ही वहाँ के लोकल एड्मिनिस्टेशन को इनका पता है घरवाले भी ढून रहे हैं लेकिन इनकी कोई खबर नहीं है तो इसके पीछे क्या साजी से क्या चाइना जो अरुनाचल पर देश में गाउं अपने बसा चुका है वही पैंगोग में वह अपनी एकसरसाइज कर रहा है पैंगोग जील पर ये सारी चीजे दुनिया के सामने हैं लेकिन हमारे देश के परदान मंत्री कहते हैं कि देश सुरक्षित हातों में है हमारे बोडर पर ना कोई घुसा है और न भुसने दिया जाएगा आपको याद होगा किस तरीके से surgical strike पर सवाल उठे थे आपको याद होगा किस तरीके से बाला कोटे टेक पर सवाल उठे थे ये सारी चीजे हैं पुलवामा आपको याद होगा उसकी आज तक जाच नहीं हुँ कि वो IDX कहां से आ था और जो DSP थे उनकी inquiry नहीं होती है उनको सिर्फ बरखास कर दिया जाता है तो आप समझे ये सारी चीजे कहां से हैं वहीं दूसरी तरफ अमरीका के जो defense minister है वो भारत को चेता रहे हैं कि आपकी सीमाओं के पास चाइना कुछ बना रहा है, कुछ हरकत कर रहा है आपके लिए बहुत खतरनाक सावित हो सकता है, बहुत घातक हो सकता है लेकिन हमारे देश के परदान मंत्री और रक्षा मंत्री इन सब चीजों को नकार देते हैं आखिर क्या वज़े है पाकिस्तान को लालाग दिखाने वाले चाइना को लालाग क्यों नी दिखाते श्री लंका नेपाल को लालाग दिखाने वाले चाइना को लालाग क्यों नी दिखाते अपने देश के नागरी को परत्याचार करने वाले बुल्डोजर चलाने वाले समय रहते जाग जाईए समय रहते कुछ एक्सन लीजिए नहीं तो हो सकता है कि लद्दाक में चाइना कब जा कर ले अरुनाचल परदेश भारत के हाथ से चला जाए यह सारे सवाल है आप समझिए जिस तरीके से 19 मजदूर ला पता है वो चिंता का विशे है आखिर वो कहा ग क्या चाइना आर्मी ने उनको उठा लिया क्या उनकी हत्या कर दी गई है जिस तरीके से एक महाँ पर शव मिला है उसकी पुष्टी की जा रहे है क्या वो सव जो मिला है वो उन मजदूरों में से किसी का है या कोई अन्ये है तो यह बहुत ही भयानक ख़बर है जिस तरीके से चाइना हमारे देश की सीमाओं में घुस्पेट कर रहा है वहीं दूसरी तरफ यह जो श्क्रीन शोट आप देख रहे हैं यह चाइनीज आर्मी की एक्सरसाइज है जो पैंगोंग जील पर कर रही है मैं नहीं कह रहा हूं बड़े पत्रकार रहे हैं विजे सिंग ने ट्व जील कुमार जो रेशियन चेनल में बड़े जर्नलिस्ट है उन्होंने ट्विट किया आई यह वीडियो देखे किस तरीके से चीन अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है पैंगोंग जील के पास चीनी सेनी अभ्यास कर रही है वीडियो सामने आया है चीन को लालाग करके सम आने की बात कर रहे थे वो भारत में दूद दही दाल चीनी आटा पर 5% जीएश्टी लगा रहे हैं वो देशवासियों को जो गरीब है मजदूर है उन्हीं को दबा रहे हैं उन्हीं को कुचल रहे हैं लेकिन हमारा पडोसी मुल्क चाहिए ना जो लगातार भारत में गु हैं आप सोचें 19 मजदूरों का क्या होगा आखिर वो गायब ऐसे कहां हुए मैं नहीं कहा रहा हूँ सोचल मीडिया पर लोग सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर 19 मजदूर कहां गए उनके साथ क्या हुआ और उसके लिए कौन जिम्मेदार है यह सारे सवाल है लेकिन हमारे द अस्पताल में एक महीला को बेड नहीं मिला इसलिए उनको सडक परी जो अस्पताल का परीसर औरता है मही पर उनको डिलीवरी करनी पड़ी तो आप अंदाज लगाईए कि किस तरीके के हालात है इस खबर पर आपकी क्यारा है आप अपनी राज जुनों दीजे शुक्रिया झाला में उनको सब्सक्रिया चंदा अपकी कि पर आपकी कि कि जुच आम थापकी कि अ की अ जुथ नहीं मैं परी तो कि अूम है झाला आपकी करई।